जब आप अपने किसी पेशेंट के अंदर एंटीरियर क्राउन दे रहे हैं तो पेशेंट का जो पहला क्वेश्चन है वो दिमाग में ये आएगा कि क्या आप मेरा दांत ऐसे ही छोटा करके छोड़ देंगे? और ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है और हो सकता है कि पेशेंट सिर्फ इसी वजह से ना क्राउन लगाए या ब्रिज लगवाए, एंटीरियर ब्रिज, कि उसको बिना दांतों के रहना पड़ेगा कुछ दिन। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कोई एक ऐसा temporary crown बनाए जो बहुत जल्दी भी बन जाए, हमारी जेब पे खर्चा भी नहीं आए, क्योंकि अगर आप उसको temporary crown को बनवाने के लिए लैब भेजेंगे तो लैब वाला कम से कम एक दिन तो लेगा ही। हाय, मैं GDS Dental से drrohit शर्मा और मैं कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस बनाता रहता हूं और इन इन ट्रिक्स को देखने के लिए, रेगुलर अपडेट्स लेने के लिए नोटिफिकेशन का बटन दबाना ना भूलें। और अगर ये सारी ट्रिक्स आप मेरे से डायरेक्टली सीखना चाहते हैं तो मैं और मेरी वाइफ यहाँ पे ये सारी ट्रिक्स आपको सिखाने के अंदर बहुत खुशी महसूस होगी और आप GDS Dental academy को ज्वाइन कर सकते हैं। ये पिक्चर एक फीमेल पेशेंट की है और इस दांत के अंदर आप देख सकते हैं कि जो लेटरल इंसाइजर है वो मीजियल एंड डिस्टली दोनों साइड से केरियस है और ओल्ड कंपोजिट रेस्टोरेशन ऑलरेडी हो चुकी है। पेशेंट को एक डेफिनेटिव, एक परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए था, तो हमने डिसाइड किया कि हम एक ईमेक्स क्राउन पेशेंट को देंगे। तो हम जब ये ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से, क्राउन कटिंग स्टार्ट करने से पहले हम एक इनका एल्जिनेट इंप्रेशन ले लेते हैं ताकि हम इसकी मदद से temporary crown बना सकें। जब तक हम क्राउन कटिंग करते हैं, इंप्रेशन लेते हैं, बाकी प्रोसीजर करते हैं, तब तक हमको एल्जिनेट के अंदर एक गीली कॉटन, वेट कॉटन डाल के रख देनी चाहिए और पॉलीथीन में पैक कर देना चाहिए ताकि बाहर का एयर उसके साथ ना हो, ताकि ना ही इंप्रेशन श्रिंक हो और ना ही एक्सपेंड करे। पर्टिकुलरली इस केस के अंदर मैंने जिंजाइवल कोड डालकर डबल कोड इंप्रेशन ले रखा है हार्ड पट्टी से एंड लाइट बॉडी से, और इंप्रेशन करने के बाद हम अपना टेम्पराइजेशन प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अब हमने जो ये पहले एल्जिनेट इंप्रेशन लिया था, सारे प्रोसेस को स्टार्ट करने से पहले इस इंप्रेशन मटेरियल के अंदर हम जो हमारे पास tooth colour powder and liquid है, मोनोमर एंड पॉलीमर है, उसको डाल लेते हैं एंड इस एल्जिनेट के इंप्रेशन को दोबारा से माउथ में सेम स्पॉट के ऊपर हमें इंसर्ट करना है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका एल्जिनेट इंप्रेशन एग्जैक्टली सेम जगह पे जाना चाहिए। अगर वो नहीं गया तो जो हमारी जो कैप बनेगी वो डायमेंशनली बड़ी हो सकती है। फिर हमको जो ये एल्जिनेट इंप्रेशन है वो 4-5 मिनट पेशेंट माउथ में रखना है। अगर सर्दियां हैं तो ये टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ा लीजिए और अगर गर्मी है तो थोड़ा बहुत कम भी कर सकते हैं। जब आपका जो एल्जिनेट है वो सेट हो जाएगा, डॉ स्टेज में आ जाएगा, तो उस वक्त आपको अपना जो इंप्रेशन मटेरियल है वो उसको अंदर से विड्रॉ करना है। जब हम अपना इंप्रेशन वापस बाहर निकालेंगे तो जो ये टेम्पररी मटेरियल है वो पेशेंट के माउथ के अंदर ही रह जाएगा और ये देख सकते हैं इसके अंदर जो हमारा टेम्पररी है वो बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। लेकिन अभी जो टेम्पररी है वो परमानेंट सेट नहीं हुआ है, इस वजह से आप इसको इजीली रिमूव कर सकते हैं। जब तक ये सेट ना हो तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि इस temporary crown को एक बार बाहर निकाल ले और दोबारा अंदर कर दीजिए, ताकि अगर कुछ अंडरकट में ये कहीं पे एक्रेलिक फंस गया है तो वो रिमूव हो जाए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपको ये temporary crown निकालना बहुत मुश्किल हो जाए। सेट होने के बाद अब इस क्राउन को हम बाहर निकाल लेते हैं, कार्बन पेपर से हाई स्पॉट ले लेते हैं और इसको फाइनल फिनिश एंड पॉलिश हम बाहर कर लेते हैं। इस पूरे प्रोसेस के अंदर आपकी क्राउन कटिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी क्राउन कटिंग के अंदर कोई अंडरकट्स नहीं होने चाहिए। अगर अंडरकट होंगे तो आपका जो ये temporary crown है वो बाहर निकालने में काफ़ी मुश्किल होगी और आप इसको ठीक से फिनिश नहीं कर सकते और जो फाइनल रिटेंशन होगी वो भी काफ़ी ख़राब हो सकती है। और अगर आपका ये temporary crown मुंह में ही फंस गया तो ये बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग बात होगी, क्योंकि आपको वो दोबारा से कट करके ही निकालना है, जो कि टाइम कंज्यूमिंग भी होगा और आपका temporary crown भी खराब हो जाएगा। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.